दोस्तों, ज्यों ही हम अखबार खोलकर बैठते हैं, कोई न कोई समाचार ऐसा होता है जो हमारी अर्थव्यवस्था से जुड़ा होता है, जो अर्थशास्त्र की अवधारणाओं से संबद्ध होता है। इसलिए हमारे लिए ये जरूरी हो जाता है कि हम अर्थशास्त्र से संबद्ध आधारभूत अवधारणाओं के बारे में अवश्य जान लें। आज हम अर्थशास्त्र के संबंध में एक संक्षिप्त चर्चा करेंगे। आशा है ये चर्चा आपके लिए उपयोगी साबित होगी। दोस्तों, Economics शब्द की उत्पत्ति प्राचीन ग्रीक भाषा की एक प्रसिद्ध उक्ति ओइकोननिमीन से हुई है। इस उक्ति का अर्थ है वह व्यक्ति जो घरेलू कार्यकलापों को चलाता और प्रबंधित करता है। कालांतर में इसका अर्थ हो गया वह व्यक्ति जो संसाधनों का उपयोग पूरी सावधानी और विवेकपूर्ण तरीके से करता हो। इस तरह Economics का अर्थ हुआ समाज के संसाधनों का सावधानी और मितव्ययता से उपयोग, ताकि उनकी हानि को रोका जा सके और उनकी फिजूल खर्ची को कम से कम किया जा सके। हमारी बहुत सी ज़रूरतें होती हैं, हम बहुत सारी आकांक्षाओं और चाहतों को पूरा करना चाहते हैं। कुछ आवश्यकताओं की संतुष्टि भौतिक चीज़ों से होती है, जबकि कुछ की पूर्ति गैर भौतिक गतिविधियों से संभव हो पाती है। भौतिक पदार्थ वस्तु या गुड्स कही जाती हैं, जैसे रोटी, कपड़ा, मकान, टेलीविज़न, किताबें, कार और भी बहुत कुछ इसमें शामिल किया जा सकता है। आप वस्तुओं के और उदाहरण सोचकर अपने मस्तिष्क को उर्वर बनाने में अपना योगदान दे सकते हैं। वे गैर भौतिक गतिविधियां जो हमारी आवश्यकताओं और आकांक्षाओं को संतुष्ट करने में सहयोग करती हैं, उनको सेवाएं कहते हैं। शिक्षा, स्वास्थ्य, मनोरंजन, बीमा और बैंकिंग ये सेवाओं के उदाहरण हैं। आदमी की इच्छाएं अनंत हैं, हमारी ज़रूरतें असीमित। क्या हम इन सब इच्छाओं की पूर्ति करने हेतु वस्तुओं और सेवाओं की खरीदारी कर सकते हैं? क्या अनंत इच्छाओं की पूर्ति हेतु वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन कर पाना संभव है? शायद नहीं। लेकिन क्यों? ये सवाल अत्यंत महत्वपूर्ण है, क्योंकि संपूर्ण आवश्यकताओं और इच्छाओं की पूर्ण संतुष्टि के लिए बहुत सारे संसाधनों की जरूरत पड़ती है, जबकि हमारे पास संसाधन सीमित हैं। संसाधन उन इनपुट्स को कहा जाता है जो वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन के लिए जरूरी होते हैं, जैसे हमारा श्रम, मशीनें, फैक्ट्रियां और प्रकृति प्रदत्त उपहार। इन्हीं संसाधनों को कहा जाता है उत्पादन के विविध कारक या फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन। ये कारक सीमित हैं। अगर उत्पादन के कारकों की तुलना हमारी इच्छाओं से करें तो वे बहुत ही कम अर्थात अपर्याप्त हैं। इसीलिए अपर्याप्तता, कमी अथवा दुर्लभता को अर्थशास्त्र की एक महत्वपूर्ण अवधारणा माना जाता है। अपर्याप्तता या दुर्लभता वह परिस्थिति है जहां उत्पादन के कारक आकांक्षाओं के संदर्भ में अपर्याप्त होते हैं। हमारे पास इतने संसाधन नहीं हैं कि हम हर व्यक्ति की प्रत्येक आवश्यकता और इच्छा को पूर्ण रूप से संतुष्ट कर सकें। इसीलिए ऐसी स्थिति पैदा होती है कि हम विविध विकल्पों में से चुनाव करें। असीम इच्छाएँ और सीमित संसाधन हमें विकल्पों की ओर अग्रसर कर देते हैं। व्यक्ति सब कुछ हासिल नहीं कर सकता, इसलिए उसे विविध विकल्पों में से श्रेष्ठ विकल्प का चुनाव करना पड़ता है। संसाधनों और इच्छाओं का ये द्वंद्व अर्थशास्त्र की अहम अवधारणा है। संसाधनों की कमी का एक और महत्वपूर्ण प्रभाव होता है कि हम उनको बेकार ना जाने दें। इसीलिए अर्थशास्त्री इस बात का अध्ययन करते हैं कि कैसे संसाधनों का समुचित इस्तेमाल हो ताकि समाज की आवश्यकताओं की अधिकतम पूर्ति भी संभव हो जाए और संसाधनों की बर्बादी भी ना हो। अर्थात अर्थशास्त्र विकल्पों का अध्ययन, ताकि हम श्रेष्ठ विकल्प का चुनाव कर हमारी अनंत इच्छाओं और आवश्यकताओं की अधिकतम पूर्ति कर पाने में सक्षम हो सकें। समाज के हितों को साधने के लिए संसाधनों का किस तरह उपयोग किया जाए, इसका अध्ययन ही अर्थशास्त्र कहा जा सकता है। दोस्तों, अर्थशास्त्र एक सामाजिक विज्ञान है, सोशल साइंस। ऐसे अकादमिक विषय को सामाजिक विज्ञान कहा जाता है जो समाज और सामाजिक संबंधों का वैज्ञानिक अध्ययन करता है। सामाजिक विज्ञानों का उद्देश्य यह जानना होता है कि कैसे समाज संगठित होते हैं और वे अपने क्रियाकलापों का कैसे प्रबंधन करते हैं। अर्थशास्त्र की रुचि यह जान लेने में होती है कि लोग कैसे अपनी आवश्यकताओं और आकांक्षाओं की पूर्ति करते हैं और अपनी गतिविधियों को कैसे अंजाम देते हैं। अर्थशास्त्र आर्थिक गतिविधियों को, इकोनॉमिक एक्टिविटीज को दो तरह से देखता है। अगर सरल भाषा में समझना चाहें तो कह सकते हैं कि वह उनको समझने के लिए दो उपकरणों का सहारा लेता है। पहला है टेलीस्कोप या दूरदर्शी और दूसरा है माइक्रोस्कोप अर्थात सूक्ष्मदर्शी। किसी विशिष्ट गतिविधि या निर्णयकर्ता का व्यापक एवं सूक्ष्म विश्लेषण माइक्रोस्कोपिक तरीके से किया जाता है। अर्थशास्त्र की यह शाखा माइक्रो Economics कहलाती है। जैसे एक परिवार, एक फैक्ट्री, एक बैंक या एक विशिष्ट गतिविधि का पूर्णता में अध्ययन। मैक्रो Economics किसी आर्थिक पक्ष या संपूर्ण अर्थव्यवस्था को व्यापक नजरिए से देखने और समझने का प्रयास करता है। जैसे देश में बेरोजगारी बढ़ने के क्या कारण हो सकते हैं, महँगाई बढ़ने के प्रमुख कारण क्या-क्या हैं, ऐसे बहुत से उदाहरण आप सोच सकते हैं और उसके माध्यम से मैक्रो Economics की अवधारणा को आराम से समझ सकते हैं। अर्थशास्त्र में अभिरुचि विकसित करने के लिए आवश्यक है कि हम इससे जुड़ी हुई मूलभूत अवधारणाओं से परिचय प्राप्त। कुछ मौलिक अवधारणाएँ हैं जैसे संसाधनों की अपर्याप्तता मीन्स स्कार्सिटी, विकल्पों का चुनाव या चॉइसेस, समता व समानता, समाज की आर्थिक खुशहाली, सस्टेनेबिलिटी, पारस्परिक निर्भरता, और इंटरवेंशन। अब आने वाले एपिसोड में हम समझेंगे इक्वेलिटी और equity, economic wellbeing, interdependence, sustainability and intervention. आज के एपिसोड में इतना ही। धन्यवाद, नमस्कार।